दोस्तों करे बार हमारे जीवन की परिस्थिती ऐसी होती है कि हमें समझ में नहीं आता है हम करे तो क्या करे अधार्थ हमारा हर सोच, काम और योजना आई स्थिर सा लगने लगता है क्योंकि हमारी परिस्थिती ही बहुत खराब होती है ऐसे समय में हमारे मन में एक प्रसन उठता है कि हम अपनी जीवन की अनिसित्ता का सामना कैसे करें इसी संदर में मैं आप सबों को बाइबल से एक घटना बताना चाहता हूँ नभी जोस्व का करंथ अध्य एक पत्संख्या छेट इस्वर ने जोस्वा से कहा तुम दिड़ और पजबूत बनो क्योंकि तुम ही वो इंसान हूँ जो इस्राइलियों को कनान दिस ले जाओगे जिसे मैं उन्हें देने की प्रतिक्या उनकी प्रवजों से किया है दोस्टों आज हम जिस पिसे पर चर्चा कर रहे हैं वह है अपनी जीवन की अनिस्चित्ता का सामना कैसे करें दोस्तों अभी जोस्वा इस्राइलियों का दूसरा सबसे बड़ा अगवा था जो मुसा की मृद्यू के बाद इस्राइलियों को कनान दिस ले जाने मौला था जो भी की ईस्वर ने उन्हें वह देश देने की प्रतिक्या की थी लेकिन जोस्वा के लिए उस प्रतिग्या देश जाने की याद्रा सहज नहीं था अधार उसकी याद्रा लंबी, मुस्किल और कठी नायों से भारा हुआ था क्योंकि उसे वहाँ जाना था जहाँ अब पहले कभी नहीं गया था उसे वहाँ जाना था जहाँ उसकी सत्रू अहले से विद्यमान थे या रह रहे थे इन सब के बौजूद भी जोस्वा ने ईश्वर के उस वशन पर विश्वास किया तुम ग्रड़ और मजबूत बनो जिस तरह मैं मूशा के साथ था मैं तुम्हारे साथ भी रहूँगा मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूँगा मैं तुम्हें कभी नहीं जोड़ूँगा क्योंकि जो मेरे करीब रहता है और जो मेरे सानिध्य में जीवन बिताना चाहता है उसे मैं कभी नहीं त्यारता हूँ वही ईश्वा जिसने जोश्वा के बुरे वक्त में उसके जीवन के अनिश्चित्ता में उसका साथ दिया उसका साहस और दारस बनाया हमें भी हमारे जीवन के अनिश्चित्ता और बुरे वक्त में हमारा साथ देना चाहता है हमारा धाडस बंधाना चाहता है क्या हम ईश्वर का साथ पाना चाहते हैं बस वो हम से चाहता है कि हम उसके करीब रहें उसके वच्छनों पर विश्वास और भरोसा करें और मुझे विश्वास है कि ईश्वर जो हमारे हर परसान और रहुसकता हो चाहता है हमारा उधार जरू करेगा वो हमारे मुच्किल समय में हमारा साथ जरू देगा हमारा मात दस्शन करेगा और हमें हमारे चीवन की अनिस सिद्धा से बार लगाएगा इस लिए मैं फिर से कहता हूं अपने ईश्वर को कभी भी नहीं द्यागो उसके करीब रहो, उसके प्रेरेनाओं को अनुभव करो और वह तुमें हर मुसीबत से बाहर लगाएगा धन्यवाद, God bless you